हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आज मैं आपको ये बहुत ही सुंदर फ्लावर वाली डिजाइन की ड्रेस बताना बताती हूँ। देखिए देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये चोली और ये घेरा बना लिया है और इस घेरे में हमें सात के मल्टीपल्स में ये डबल क्रोशिया रखने हैं। जैसे ये मैंने, मेरे पास टोटल सत्तर हो गए हैं। आप इसको सात से डिवाइड कर सकते हैं, जैसे सिक्सटी थ्री हो गए या फिफ्टी सिक्स, ऐसे। उसमें हमें अगर हमारे फिफ्टी सिक्स होंगे तो आठ हमारे फ्लावर बनेंगे और अगर सिक्सटी थ्री हो गए तो नौ बनेंगे। अब मेरे पास ये दस फ्लावर बनेंगे। ये हमारे पूरे पूरे होने चाहिए। अगर ये हमारे कम ज़्यादा हुए तो हमारे फ्लावर सेट नहीं आएँगे। अब हमें ये मैं रेड कलर ऐड करती हूँ। इसको हमें यहाँ से ऐसे लेना है। इस वाइट वाले धागे को मैं ऐसे खींच लूँगी और यहाँ पर मैं चार चैन बनाऊँगी। एक, दो, तीन, चार। चार चैन बनाने के बाद यहाँ पर मैं एक बार डबल क्रोशिया करूँगी। और अब मुझे एक चैन लेनी है। एक चैन लेने के बाद मैं अब नेक्स्ट में भी एक बार डबल क्रोशिया करूँगी। यहाँ पर चार चैन मैंने ऐसी लिए थी कि एक तीन का तो हमारे पास एक डबल क्रोशिया हो गया और एक चैन, ये जो एक चैन बीच में हर एक राउंड में लेनी है। अब फिर मैं एक चैन करूँगी। एक चैन करने के बाद नेक्स्ट में मैं डबल क्रोशिया करूँगी। फिर से एक चैन और डबल क्रोशिया। ये हमारे सेवेंटी जो डबल क्रोशिया है उनके पास सेवेंटी के ऊपर सेवेंटी ही आने चाहिए, नहीं तो हमारा फिर से ये गलत हो जाएगा। इसलिए हमें एक बार फिर से इसे गिनना है। और इसी तरह मैं इस राउंड को कंप्लीट करती हूँ। फिर से एक चैन और नेक्स्ट के ऊपर एक डबल क्रोशिया।
एक चैन और नेक्स्ट के ऊपर डबल क्रोशिया। ये मैं आपको पूरा कंप्लीट करके दिखाती हूँ। अब ये मेरा राउंड कंप्लीट हो गया है और यहाँ पर मैंने सेवेंटी के ऊपर सेवेंटी डबल क्रोशिए बन गए हैं और यहाँ पर मैं इसको अब स्लिप स्टिच के साथ जॉइंट करती हूँ। एक, दो, तीन, यहाँ थर्ड पे मैं यहाँ पर स्लिप स्टिच और यहाँ पर मैं ये जो वाइट वाला धागा मैंने काटा नहीं था उसको मैं यहाँ पर इस तरह से जॉइंट करती हूँ। इसको मैं यहाँ पर ऐसे ही लूँगी और यहाँ पर मैं सिंगल स्टिच के साथ यहाँ पर इसको इसमें जॉइंट करती हूँ। अब यहाँ मैं तीन चैन करूँगी, एक, दो, तीन। तीन चैन करने के बाद यहाँ पर मैं इसी होल में डबल क्रोशिया करूँगी। ये हमारे पास दो डबल क्रोशिया हो गए और अब मैं दो चैन करूँगी। दो चैन करने के बाद नेक्स्ट होल में मैं दो बार डबल क्रोशिया करूँगी, फिर से दो चैन और नेक्स्ट होल में हर एक होल में लेके चलना है हमें दो डबल क्रोशिया, एक, दो, फिर से दो चैन और नेक्स्ट में दो बार डबल क्रोशिया, एक, दो, दो चैन और नेक्स्ट में दो बार डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से दो डबल क्रोशिया, फिर दो चैन, फिर से नेक्स्ट में दो डबल क्रोशिया। इसी तरह से मैं पूरा राउंड कंप्लीट करती हूँ। अब यहाँ पर मेरा ये राउंड ख़त्म होता है और यहाँ पर इसको मैं यहाँ पर थर्ड वाले होल में स्लिप स्टिच करूँगी और इसको स्लिप स्टिच करने के बाद यहाँ पर मैं येलो कलर स्टार्ट करती हूँ।
और वाइट धागे को ऐसे टाइट करके यहाँ पर मैं ये जो डबल, दो डबल क्रोशिया है इसमें मैं स्लिप स्टिच करूँगी। यहाँ पर स्लिप स्टिच करने के बाद जो ये बीच में दो चैन है उसमें मैं सात बार डबल क्रोशिया करूँगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात बार डबल क्रोशिया करने के बाद अब मैं जो ये दो डबल क्रोशिया हैं उनमें मैं उनके बीच में मैं सिंगल स्टिच करूँगी। और फिर से दो, इन दोनों के बीच में दो की चैन है उसमें मैं फिर से सात बार डबल क्रोशिया करूँगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। और फिर ये जो दो की दो डबल क्रोशिया है उनमें मैं एक बार सिंगल स्टिच करूँगी। देखिए फिर से एक बार और देखिए, ये दो की चैन है इसमें मैं सात बार डबल क्रोशिया करूँगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। और दो ये डबल क्रोशिया है उनमें मैं स्लिप स्टिच करूँगी इस तरह से। और इस तरह से हमारी पत्तियाँ बनती चली जाएंगी। और इस तरह आगे मैं सात बार डबल क्रोशिया करूँगी और फिर यहाँ पर मैं दो के बीच में एक बार स्लिप स्टिच करूँगी। इस तरह से मैं पूरे राउंड को कंप्लीट करूँगी। देखिए मेरा ये पूरा राउंड कंप्लीट हो गया है और अब इसको मैं यहाँ पर ये जो मैंने सिंगल क्रोशिया बनाया था वहाँ पर स्लिप स्टिच करूँगी इस तरह से। और इसको स्लिप स्टिच करने के बाद मैं यहाँ पर अपना वर्क रेड कलर से करूँगी।
इस तरह से मैं यहाँ पर रेड कलर को अटैच करूँगी और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाना है हमें। हर एक सात पत्तियाँ, जो हमारी सात पत्तियाँ हैं, हर एक पत्ती में एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। सात के ऊपर सात सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। दो, तीन, इनको थोड़ा ढीला बनाने, ढीले हाथ से बनाना है। चार, पाँच, छ, सात। सात, ये सात सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद जो हमने ये बीच में एक सिंगल क्रोशिया बनाया था, दो के बीच में एक सिंगल क्रोशिया बनाया था, उसके हमें सेंटर में से ऐसे निकालना है और इस तरह से इसको थोड़ा लंबा सा रखना है। इस तरह से यहाँ पर स्लिप स्टिच करना है और फिर आगे उसी तरह सात में सात सिंगल क्रोशिया डालने हैं। एक, सात पत्तियों के ऊपर सात ही सिंगल क्रोशिया डालते जाना है। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात के ऊपर सात सिंगल क्रोशिया करने के बाद ये हमें जो बीच में हमने डबल क्रोशिया के ऊपर एक सिंगल क्रोशिया बनाया था, उसके ऐसे सेंटर में से ऐसे निकालेंगे क्रोशिया हुक को और इस तरह से सिंगल क्रोशिया करना है। और फिर से वही उसी तरह से हमें सात के ऊपर सात सिंगल क्रोशिया करने हैं। एक, दो, तीन, इसी तरह से मैं सात पत्तियाँ कंप्लीट करती हूँ। अब मैंने ये सात पत्ती के ऊपर इस तरह से सिंगल क्रोशिया कर लिया है और ये सात पत्ती करने के बाद हमें यहाँ पे एक, दो, दो पत्ती को इस तरह से ऐसे लेना है और इस तरह से दो दो पत्ती के बीच में ये जो सा हमने सिंगल क्रोशिया किया था, जो बीच दो पत्ती पूरी होने के बाद बीच में सिंगल क्रोशिया किया था, उसको ऐसे मोड़ के इस तरह से देखिए ध्यान से, इस तरह से यहाँ से इस धागे को ऐसे निकालना है और स्लिप स्टिच करना है इस तरह से। और फिर आगे उसी तरह से एक के ऊपर एक सिंगल क्रोशिया करना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात के ऊपर करने के बाद जो बीच में ये दो डबल क्रोशिया के बीच में हाफ क्रोशिया था, उसमें से हमें दोनों के बीच में से ऐसे निकाल कर इसे थोड़ा लंबा रखना है, ऐसे सिंगल क्रोशिया करना है और फिर से सात के ऊपर सात सिंगल क्रोशिया करना है। इसी तरह मैं ढाई पत्ती करके आपको दिखाती हूँ। ये ढाई पत्ती मैंने कंप्लीट कर ली है और अब इसको मैं यहाँ पर इस तरह से जॉइंट करती हूँ। ये जो हमारी फ्लावर की पहली पत्ती है उसके भी मैं सेंटर में से लूँगी। जैसे ये तो हमारा बीच वाला हो गया और ये जो सेवन है, सेवन के बीच में सेंटर में ये फोर्थ वाला है, ये वाला एक दो तीन, ये फोर्थ वाला है। इधर भी हमें थ्री छोड़ने हैं और यहाँ से हमें इस लूप में से ऐसे निकालना है इस तरह से और यहाँ पर ऐसे स्लिप स्टिच करना है। और फिर से हमें यहाँ पर जो हमारी ये ढाई पत्ती रह गई थी उसको कंप्लीट करना है। दो, चार हमने पहले बना लिए थे और ये तीन, सात, सात हो गए। और उसके बाद ये जो बीच में दो के बीच में बनाया था हमने उसमें से निकालना है ऐसे ऐसे करके यहाँ पर हमें अब चार पत्ती और कंप्लीट करनी है। ये हमें ये हाफ वाली हमारी एक पत्ती में गिनी जाएगी और यहाँ पर उससे अलग हमें चार पत्ती और कंप्लीट करनी है। चार पत्ती कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने ये चार पत्ती कंप्लीट कर ली है और पांचवी है हमारे पास जो हाफ पत्ती में मैंने यहाँ पर जॉइंट किया था उस पत्ती को भी मिलाना है। साढ़े चार पत्ती ये हमारी हो गई है और तभी तो हमारी ये ढाई पत्ती हमें आगे जॉइंट करनी है। सात का मल्टीपल्स चलेगा हमारे पास, साढ़े चार और ढाई। इस तरह ये साढ़े चार में हमें एक फ्लावर फिर से बनाना है। यहाँ पर इस धागे को मैं ऐसे छोड़कर ये जो जॉइंट किया था मैंने यहाँ पर इस पत्ती के सामने ये जो हाफ पत्ती हमारे पास बची थी यहाँ से ये ये हमने यहाँ पर जॉइंट किया था, यहाँ इसके ये जो बीच में हाफ क्रोशिया है उसको ऐसे लेना है हमें, इस धागे में से ऐसे निकाल लेंगे और यहाँ पर इस तरह से जॉइंट कर देंगे। ये हमारे इस तरह से फ्लावर बन जाएंगे। और फिर आगे हमें फिर से फिर ढाई पत्ती करनी है। ढाई पत्ती बनाने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखो, एक, दो, ये सात के ऊपर सात सिंगल क्रोशिया बनाने हैं हमें। चार, पाँच, छ, सात, और ये बीच में यहाँ पर ये वाला सिंगल क्रोशिया। अब सात के ऊपर फिर से सात बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, और ये बीच में इसमें हमें एक हाफ क्रोशिया निकालना है। और अब ये हमारा हाफ पत्ती बनानी है हमें। एक, दो, तीन और ये चार। ये हमारा, हम इसके सेंटर में आ गए हैं, तीन हमारे इस साइड रह गए हैं। और अब इस धागे को हम यहाँ से इस तरह छोड़ के ये जो हमारा ये फ्लावर है उसकी फर्स्ट, फर्स्ट जो हमारी कली है, पत्ती, ये पंखुड़ी है, उसके सेंटर में से ऐसे लेना है। ये तो हमारा बीच वाला हो गया, एक, दो, तीन, चार। यहाँ से हम इसको ऐसे निकाल लेंगे और इस धागे को इस तरह से स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। और यहाँ आगा, आगे हमें दोबारे से फिर ये ढाई पत्ती कंप्लीट करनी है। यहाँ पर हमें साढ़े चार पत्ती फिर बनाऊंगी मैं। इसी तरह से हर एक पत्ती के ऊपर एक एक सिंगल क्रोशिया बनाना है।
दो, तीन। ये मैं साढ़े चार पत्ती आपको करके फिर दिखाती हूँ। देखिए, मैंने ये चार पत्तियाँ कंप्लीट कर ली हैं और आधी पत्ती, ये हाफ वाली पत्ती हमारे पास पहले थी, यानी कि ये हमारे पास साढ़े चार पत्ती दोबारे से हो गई है। और अब इसको मैं यहाँ पर ऐसे जॉइंट करती हूँ। जो मैंने यहाँ पर ये हाफ पत्ती के अंदर जॉइंट किया था, ये उसी के सेंटर में से जो ये बीच वाला क्रोशिया हुक आएगा उसमें से इस धागे को ऐसे निकालूंगी और उसे इस तरह से सिंगल स्टिच कर दूंगी। इस तरह से हमारे फ्लावर बनते चले जाएंगे। और अब मैं यहाँ पर दोबारा से, ये हमारे पास फूल पत्ती है, यहाँ पर मैं ढाई पत्ती तक बनाऊंगी और ढाई पत्ती बना के फिर मैं इसको वैसे ही जैसे मैंने पीछे पहले जॉइंट किया था वहाँ पर जॉइंट कर दूंगी और फिर आगे मैं साढ़े चार पत्ती बनाऊंगी। इसी तरह ये हमारी सात सात पत्तियों के फ्लावर बनते चले जाएंगे और इस तरह मैं इस पूरे राउंड को कंप्लीट करती हूँ। फिर मैं आपको पूरा बना के दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मेरी ये ड्रेस बनकर कंप्लीट हो गई है और मेरे इसमें टोटल ये टेन फ्लावर आए हैं। और इस तरह से आपको ये ड्रेस कैसी लगी प्लीज़ बताना और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you for watching.